उसे निरंकारी होना ही पड़ेगा कही हमारे अंदर या सुक्ष्म अहंकार न आ जाए कि हम तो बड़े भक्त हैं इसी अहंकार से भक्त का पतन हो जाता है यह समझना भी परमावशक है कि क्या हम वास्तों में भक्त की योटी में हैं भक्त अपना मन, बुध्ध, रगर, शरी, धन, परिवार, सब कुछ भगवान के चर्णों में अर्पित कर देता है उसके समस्त कार्य प्रभू के कार्य होते हैं श्री राम कृष्ण देव परम्हंस कहा करते थे डुबो डुबोरे मन रूपी सागरे बस आनंधन में गोता लगाना ही भक्त का करतब्य है परन्तु यह पुरुष्णार्थ का काम नहीं यह तो भगवान के क्रिपा से ही हो सकता है रमायन में श्री गोस्वा में तुलसिदास जी कहा करते थे यहां साधन तेना होई तुमरी क्रिपा पाव कोई कोई सबसे बड़ी बात यह है कि भगवत क्रिपा सभी जीवों पर समानरुप से ब रखता है भक्त के लिए तो भगवान किस्मिती भगवान से बढ़कर है क्योंकि भगवान तो किसी का दुख दूर नहीं करते यह दिवे दुख दूर करते तो संसार में कोई दुखी नहीं होता दुख तो उसी का दूर होता है जो सुखी हो कर उनका इस्मरण करता है अतव पहले भक्ति है संतों का सत्संग, दुसरी भक्ति है प्रेम कथा प्रसंग में यानि प्रभु की भक्ति में लीन होना, तिस्री भक्ति है अभिमाहन रहीत होकर गुरु के चरकमलों की सेवा, और चौथी भक्ति है कपल छोड़ कर प्रभु के गुन समुओं का गान करना, साथ भी भक्ति है जगत भर को संभाव में ओध प्रोत कर देखना और श्रंतों को राम में ही अधिक मालना आठ भी भक्ति है जो कुछ मिल जाए उसे में संतोष करना और स्वप्र में भी दूसरों के दोश को ना देखना नवी भक्ति है सबके साथ सरलता पूर्वक और कपर ट्रहित बरताव करना हिरदय में राम भरोसा रखना और किसी भी आवस्ता में हर्ष और व्रशास से दूर रहना इसलिए इनो में से जुच में भी एक होती हुआ इस्ट्रिय पूरुष जर्य चेतन कोई भी हो को राम को अ पूझनेवाद श्री ओडियाबाबबाजी महराज ने अपने उपदेशों में कहा है कि भक्ति से अच्छा कोई मार्ग नहीं जिनका हिरदय कोमल है वे ही भक्ति के अधिकारी है क्रशो जीदे वाले या तर्क्र करने वाले पूरुषों के लिए ग्यान मार्गी ही हो सकता है भग्वाँ अच्कल्प तरू है भग्ति जैसे ख्षा करता है योगि वैसे ही होना पड़ता है बेप्रेंश काम भग्ति की महिमाहां भक्ति के योगी के लिए श्री मगभत गीता में भगवागोन अद्भुत्वालश्य अर्जुन को उपदेश दिया है भगवान ने अंतता कह दिया ना ये भक्त प्रश्यती मेरे भक्त का नाश नहीं होता अतास उसी दर विश्वात के साथ भगवान मेरे हैं मैं भगवान का हूं ये भक्ति का चरमफल है